हेलो स्टूडेंट, आप सभी लोगों का मैं welcome करता हूं आप लोगों का ईएडी परिवार के साथ। आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। तो मैं आप लोगों के लिए बताना चाहूंगा, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। इस गर्मी के मौसम में कहीं ना कहीं आप लोगों की जो तैयारियां हैं उसके लिए एक बेहतर मौका आप लोगों के पास आ चुका है। ठीक है, काफ़ी समय से आप इंतजार कर रहे थे इन पदों के लिए, और मैं बात कर रहा हूं किसके लिए, RRB JE के लिए, जो ऑफिशियल साइट पर आपकी क्या आ चुकी है। ठीक है, वैकेंसी से रिलेटेड आपका यहाँ पे अभी नोटिफिकेशन जारी हुआ है। RRB je 2024 के लिए नोटिफिकेशन आपका जारी हुआ है, जिसमें हम लोग कुछ चीज़ों पर चर्चा करेंगे, जैसे कि इसमें नंबर ऑफ जो आपके वैकेंसीज है वो कितनी है। तो नंबर ऑफ वैकेंसीज आपका, जैसे हम बात करेंगे जूनियर इंजीनियर के लिए, ठीक है, यहाँ पर जूनियर इंजीनियर के लिए आपका कितनी पद है आपका, तो यहाँ सात हजार बचा तीन सौ छियालीस पद है आपके जूनियर इंजीनियर के लिए। ठीक है, उसी तरह से आपका मटेरियल बच्चा सुपरिटेंडेंट के लिए कितने हैं, तीन सौ अट्ठानवे पद हैं। फिर लगभग डेढ़ सौ पद आपके अन्य, ठीक है, तो टोटल कितने, सात हजार नौ सौ ग्यारह पदों के लिए ये नोटिफिकेशन जारी किया है किसने, आरआरबी ने। ठीक है ना, आरआरबी के द्वारा ये जारी किए गए। अब जानते हैं कि आप आरआरबी में जोन वाइज इसमें क्या किए जाएंगे आपके, ठीक है, जोन वाइज पद आपके जारी किए जाते हैं, ठीक है, आरआरबी के लिए। साथ में आप जानते हो कि आरआरबी में क्या होता है, जो सिलेक्शन प्रक्रिया है वो सीबीटी वन और किसमें आपका सीबीटी टू के अंदर होता है। ठीक है, सीबीटी वन और सीबीटी टू के अंदर आपका ही रहेगा। ठीक है, सीबीटी वन में नॉन टेक्निकल से जुड़ी हुई चीजें आपका रहती है। ठीक है, तो आगे हम लोग सिलेबस पर भी चर्चा करेंगे आगे कि आरआरबी का जो सिलेबस में क्या क्या चीजें रहने वाली है। लेकिन अभी मैंने जो बात करी आपसे कि यहाँ पर क्या किए गए आपके ये पद जारी किए गए। ठीक है, तो चलिएगा और किस देखेंगे हम लोग यहाँ पे, मैंने आपसे बात करी थी ना कि ये जैसे कि आपका जूनियर इंजीनियर सेफ्टी कैटेगरी के लिए जारी किए गए, तो ये जोनल आपका, ठीक है, जोनल रेलवे प्रोडक्शन यूनिट, ठीक, जैसे आपका सेंट्रल जोन में कौन कौन आता है आपका, बिलासपुर, मुंबई, ठीक है, इसके लिए टोटल पद कितने जारी किए गए। ठीक है, तो जोनल वाइज क्या करता है आपका आरआरबी, ये पद जारी करता है। तो आप लोगों के लिए बहुत बेहतर मौका है कि इस समय पे, ठीक है, चलेगा। कुछ और चीजें हम लोग जान लेते हैं इसमें। तो ये नॉर्दर्न फ्रंटियर रेलवे के द्वारा अभी जो ये नोटिफिकेशन जारी किया गया आपका, और इसमें आप देख सकते हैं, देखिए अभी आज का ही ये क्या आपका नोटिफिकेशन है RRB je 2024 के लिए नोटिफिकेशन आपका जो जारी किया गया। ठीक है, तो जिसमें हम बात कर रहे हैं आपका कि नंबर ऑफ वैकेंसी आपने देख ली कितनी है, सात हजार तीन सौ छियालीस इसमें पद है। तो आपके लिए बहुत बेहतर मौका है। देखिए, और मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूंगा कि आपके लिए यहाँ पर एक बेहतर तैयारी के लिए जिन बच्चों को देखिए आप ऑफिशियल साइट पर जाकर देख सकते हैं कि कब से इसमें फॉर्म आपके फिल किए जाएंगे। ठीक है, लास्ट डेट कब रहेगी, और जोनल वाइज आपका जरूर चेक करिएगा, जो भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं उनको जरूर चेक कीजिएगा, और समय समय पर हम भी आप लोगों को अपडेट करते रहेंगे कि किस तरह के आपके जो सिलेबस है, कैसे आपको कवर करना है, सीबीटी वन में किस तरह से आपको तैयारी करनी है, सीबीटी टू के लिए किस तरह से तैयारी करनी है। हमेशा से ईएडी परिवार ने अपने विद्यार्थियों को सही मार्गदर्शन भी दिया, और इसी तरह से आगे भी आपको गाइड करेंगे, ठीक है। यूट्यूब पर भी जो प्रैक्टिस क्लासेस वगैरह आपकी रहती है वो रेगुलर रहेगी, हम अपडेट करते रहेंगे आपको कि सिलेबस में क्या-क्या चीज़ें हैं। तो बहुत जल्दी इसके सिलेबस से रिलेटेड एक शॉर्ट वीडियो में आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा, तो आप लोग भी एक बार जाके साइट से इसका नोटिफिकेशन को डाउनलोड करिएगा और क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसमें ज़रूर जाके आप लोग देख लीजिएगा। तो इसमें जो आपकी वैकेंसी है भाई 7346 जूनियर इंजीनियर के लिए ये पद जारी हुए हैं और टोटल पद आपके कितने हैं, 7911 पद इसमें जारी किए गए, ठीक है। तो बाकी डिटेल में आप लोगों को अपनी लाइव जो क्लासेस होगी वहां पर भी देता रहूंगा। सिलेबस कैसे कैसे हम लोग कवर करेंगे उस पर भी चर्चा करेंगे कि सीबीटी वन और सीबीटी टू में कैसे आपको तैयारी करनी है, किस तरह से आप ईएडी परिवार के मार्गदर्शन में तैयारी कर सकते हैं और कौन-कौन से हमारे जो एप्लीकेशन पर कोर्सेज हैं उसमें भी आप लोग इसमें जुड़ सकते हैं, ठीक है। और यूट्यूब पे तो हमारी रेगुलर क्लास रहती है और आरआरबी के लिए तो मैं काफ़ी समय से रेगुलर क्लास ले भी रहा हूँ, ठीक है। तो चलेगा, मैं अपने इस सेशन को यहीं पर समाप्त करता हूँ। आप सभी लोग हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत।